एक साथी ने सवाल पूछा कि सर किसी उम्मीदवार का टिकट कब कट सकता है, यानी किसी दावेदार का कोई व्यक्ति है या सिटिंग एमपी है, एमएलए है, टिकट कब कट सकता है, या व्यक्ति टिकट मांग रहा ना मिले, किन कंडीशन, कौन सी ऐसी कंडीशन होंगी जिन पर टिकट ना मिले टिकट कट सकता है। मोटे मोटे तौर पर चार पाँच कंडीशन बताता हूँ। वैसे तो ये बता पाना बड़ा मुश्किल है क्योंकि हर पार्टी के लिए क्राइटेरिया अलग है सर। हाँ, कोई पार्टी जिस आधार पर टिकट दे देती है वहीं वही उसी आधार पर दूसरी पार्टी टिकट काट देती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कुछ पार्टी ऐसी जिनके लिए डिसिप्लिन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मगर आप अगर आप डिसिप्लिन नहीं है तो चाहे आप कितने काबिल हैं, कितने जरूरी हैं, कितने इंपॉर्टेंट है, आपका टिकट कट जाएगा साहब। मैं नाम नहीं लूँगा किसी पार्टी का, लेकिन आप समझ जाएँगे। अच्छा, कई पार्टियों में डिसिप्लिन होना ही दिक्कत वाला काम है। अगर आप ज्यादा डिसिप्लिन है, रूल रेगुलेशन को फॉलो करने वाले ज्यादा है, तो आप वहाँ चलने वा, चलने वाले नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको वहाँ हाई कमान कल्चर है। हाई कमान कहेगा खड़े हो जाओ तो खड़े होना पड़ेगा, हाई कमान कहे बैठ जाओ तो बैठना पड़ेगा, और आप डिसिप्लिन में रहने वाले व्यक्ति हैं, आप फॉलो नहीं कर पाएँगे उसको। आप कहेंगे मैं तो रूल से चलूँगा, रूल कहता खड़ा होना तो खड़ा होऊँगा, रूल कहता बैठना तो बैठूँगा, मैं तो हाई कमान को नहीं मानता, टिकट कट जाएगी साहब। और कई बार कुछ बुरा मत मानिएगा, कई पार्टियाँ ऐसी हैं जिनमें अगर पार्टी का शीर्ष नेतृत्व या मेन चेहरा जो है उससे ज्यादा काबिल अगर कोई व्यक्ति दिखता है तो उसकी टिकट तो छोड़िए, उसका पद भी छीन लिया जाता है। हाँ, टिकट की बात नहीं है, पद ही नहीं दिया जाता। क्यों? क्योंकि उसको पता है हमारा जो मेन लीडर है वो ज्यादा काबिल नहीं है और ये व्यक्ति उससे ज्यादा काबिल है। अगर ये पद पर रहा, अगर इसे टिकट मिल गया, अगर ये पार्टी का चेहरा बन गया, तो हमारा नेता साइडलाइन हो जाएगा, हमारा नेता छुप जाएगा। वो कहते हैं ना, एक म्यान में दो तलवारें नहीं हो सकती साहब। जब एक सूरज निकला हो तो दूसरा सूरज उससे तेज चमकेगा, तो पुराने वाले की तो चमक खत्म हो जाएगी ना। हमें सबको पता है दिन में चाँद छुपता नहीं है, दिखना बंद हो जाता है। कारण क्या है? सूरज की रोशनी में छुप जाता है। हैं? आपके फोन की लाइट सूरज में लगाओगे तो दिखेगी नहीं ना साहब, क्योंकि सूरज की रोशनी ज्यादा है। ऐसे अगर कोई काबिल व्यक्ति होगा, और कई पार्टियाँ हैं, कई पार्टियों में काबिल नेता इसलिए छोड़कर चले गए क्योंकि उन्हें वो अवसर, वो मौका, वो फ्रंट नहीं दिया जा रहा था जो वो डिजर्व करते थे। किस आधार पर? अपनी काबिलियत के आधार पर। लेकिन क्यों नहीं दिया जा रहा था? क्योंकि उस पार्टी के शीर्ष नेतृत्व को, नेताओं को ये मालूम था ये हमारे जो मेन नेता हैं उनका कंपटीटर बन सकता है, उन्हें बीट कर सकता है, उनसे ज्यादा काबिल है। तो टिकट कट जाने का मतलब हमेशा काबिलियत नहीं है, ऐसा नहीं होता। कई बार काबिलों की टिकट काट दी जाती है। कई बार समीकरण, समीकरण बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, क्योंकि पार्टियों के लिए ये मानकर चलिए कि हार और जीत बहुत महत्वपूर्ण होती है। वैसे तो पार्टियाँ कुछ सीटें हारने के लिए लड़ती है। अगर मान लीजिए जो सीटें पार्टी ने हारने के लिए लड़ी, तो पहले तो सवाल मन में आएगा पार्टी हारने के लिए क्यों रखती है, क्योंकि कई सीटें पार्टियों को जीतनी होती हैं और एक गठबंधन सामने से हो रहा होता है, एक गठबंधन पर्दे के पीछे हो रहा होता है। बड़ा नेता है, बड़े नेता को जिता दो ताकि हमारे बड़े नेता को जिता दे, गठबंधन पर्दे के पीछे हो गया। अब मान लीजिए पार्टी ने कोई सीट हारने के लिए रखी, क्योंकि बदले में उन्हें कोई और सीट जीतनी है और वहाँ दूसरी पार्टी विरोधी दल ने भी हारने के लिए वो सीट छोड़ी है। अब यहाँ आप दावेदार हो गए मजबूत, मानो आपको टिकट मिला, आप जीत जाओगे, आप पार्टी के सारे समीकरण बिगाड़ दोगे। यानी अगर आप यहाँ जीत गए तो वहाँ भी पार्टी मज़बूत उम्मीदवार अगली बार देगी और वहाँ आपके मेन नेता को हरा देगी। लेकिन पार्टी को तो ये सीट हारनी थी, पार्टी आपका टिकट काट देगी। किसको लाएगी? किसी को भी जिसको बलि का बकरा बनाना है। छोटे उम्मीदवार को, हल्के उम्मीदवार को लाएगी, वो उम्मीदवार चुनाव हार जाएगा और पार्टी हार कर भी अपनी सीट बचा लेगी, जो समीकरण थे वो सेटिंग हो जाएगी। तो समीकरण बड़े मायने रखते हैं, समीकरण जीत का हो या हार का हो, जीत के लिए भी मायने रखते हैं। अगर पार्टी ने कोई सीट जीतने के लिए रखी, उस सीट पर आप दावेदारी कर रहे हैं या पार्टी का वहाँ जनाधार ज़्यादा है, पार्टी का अपना कैडर बोर्ड ज़्यादा है, पार्टी के अपने मेन चेहरा जो है उसकी फ़ैन फॉलोइंग वहाँ ज़्यादा है, वहाँ आप टिकट मांग रहे हैं और पार्टी वहाँ से मेन चेहरे को लड़ाना चाहती है या लड़ाएगी, तो फिर पार्टी वहाँ टिकट नहीं देगी। और कई पार्टियाँ तो ऐसी हैं जिनमें कहना नहीं चाहिए, उन्होंने एज क्राइटेरिया लगा दिया कि भाई इस उम्र से ऊपर के सभी रिटायर। अब बेचारा जो 20 साल से मेहनत कर रहा था, मान लो एक व्यक्ति 20 साल से मेहनत कर रहा है, 30 साल की उम्र से पार्टी में संगठन में आया, 20-25 साल संघर्ष करता रहा, पार्टी को सत्ता में पहुँचा दिया। अब बारी थी उसकी टिकट लेने की, पार्टी ने तय कर लिया 50 साल से बड़ी उम्र के लोगों को पार्षद नहीं बनाएँगे। अब वो तो 55 साल का था, अब उसने सोचा चलो ठीक है पार्षद नहीं बनाएँगे, विधायक बन जाऊँगा। पाँच साल और इंतज़ार किया, पार्टी ने तय कर लिया पचपन से ऊपर को विधायक नहीं बनाएँगे। अब वो क्योंकि साठ का हो गया था। अब फिर उसने पाँच साल और संघर्ष किया, पार्टी ने तय कर लिया साठ से ऊपर के को विधायक सांसद नहीं बनाएँगे। अब वो व्यक्ति तो पैंसठ साल का हो चुका है। तो कई बार उम्र के आधार पर हो जाता है, कई बार पैसा बहुत बड़ा रोल है सब। और मैं ये झूठ नहीं बोल सकता आपसे कि पैसे के आधार पर टिकट तय नहीं होती या टिकट कटती नहीं या मिलती नहीं है, मैं नाम नहीं लूँगा। फिर एक पार्टी है और मैं जीता जागता उदाहरण उस व्यक्ति, उस पार्टी का, एक व्यक्ति ने टिकट मांगा मेरे सामने, बिल्कुल उसने सारी बातें बताई, इतने पैसे पर, क्योंकि पार्टी पैसे में टिकट देती थी, इतने पैसे पे टिकट तय हो गया है और इतना पैसा देना है, करोड़ों में था वो अमाउंट, अमाउंट कोट नहीं करूँगा, करोड़ों में था, तय कर लिया गया, एडवांस भेज दिया गया। उसी सीट पर कोई और उससे ज्यादा पैसे देकर के देने वाला आ गया और कितना पैसा, बीस परसेंट ज्यादा देने वाला। पार्टी ने तुरंत उसको बोला कि भैया आपका एडवांस आया था, अभी पूरा पेमेंट नहीं आया था, किसी और का आ गया है, आप अपना पैसा ले जाइए। और जब वो वापस भी लेना था, उसके लिए भी उसे बड़े धक्के खाने पड़े, क्योंकि पार्टी पैसे जनरली वापस नहीं करती है। ये व्हाइट में तो कुछ होता ही नहीं है, सब ब्लैक में होता है, लेकिन क्योंकि संबंध थे, लिंक थे, तो पैसा वापस नब्बे परसेंट पैसा वापस करा दिया, ज्यादा दस परसेंट पैसा तो जाता ही है वो जो इधर उधर बढ़ गया। लेकिन ऐसा भी होता है, पैसे के आधार पर भी टिकट बढ़ती है या टिकट कटती है। अच्छा, कई जगह पर टिकट कटवाने के लिए पैसा लगता है। हाँ, कोई ऐसा उम्मीदवार है जिसकी टिकट कटवानी है तो उसकी छवि खराब करने की पहले प्रयास किया जाता है इंटरनली, विरोधी तो जो करेंगे करेंगे, इंटरनली उसके लिए गड्ढे खोदे जाते हैं और कई बार इसके लिए किसी थर्ड पार्टी को सामने रखा जाता है। सामने मतलब हाथी के दांत दिखाने के और होते हैं, खाने के और होते हैं। वो आरटीआई लगा रहा है, वो जानकारियाँ इकट्ठी कर रहा है, वो उसके बारे में पर्सनल आक्षेप लगा रहा है, सबूत इकट्ठे कर रहा है। सबूत लाके कौन दे रहा है, जानकारी मुहैया कौन करा रहा है, अंदर का कौन है? और कहते हैं ना, घर का भेदी लंका ढाए, अंदर का कोई व्यक्ति होता है जो ये सब कर रहा है क्योंकि उसको टिकट कटवानी है। ये पार्टी में भी गुटबाजी है साहब, और जो जितनी बड़ी पार्टी होगी उसमें उतनी ज्यादा गुटबाजी होगी।
आपने देखा जीते हुए व्यक्ति को भी जिसके नाम पर वोट लिया गया उसे मुख्यमंत्री नहीं बनाया जाएगा, उसे मंत्री भी नहीं बनाया जाएगा और कोई कोई कुछ बोल नहीं पाएगा क्योंकि हाईकमान ही फाइनल डिसीजन लेने वाला है। तो ऐसा भी होता है कि कई बार टिकट कटवाने के लिए, व्यक्ति का नाम हटाने के लिए, साइडलाइन करने के लिए, रेस में से गायब करने के लिए पैसा खर्च किया जाता है। करते अपने लोग हैं, दिखाते नहीं अपने लोग कर रहे हैं। तो पर्दे के पीछे काम भी हो रहा है, इससे भी आधार पर टिकट कटती है या टिकट मिलती है संबंधों के आधार पर। अब मान लीजिए किसी बड़े नेता का दामाद चुनाव लड़ना तय कर ले और वो पैसे वाला भी है, डिसीजन मेकर भी है, खास है। किसी बड़े नेता का जो डिसीजन मेकर है उसके बेटे ने तय कर लिया मुझे विधायक का टिकट चाहिए, मुझे सांसद का टिकट चाहिए, और वो वो टिकट बांटने वाली कमेटी में पार्टी का शीर्ष नेतृत्व में डिसीजन मेकर है, दस बीस टिकट मिलती है हर डिसीजन मेकर को, क्या आप अपने हिसाब से दे सकते हो? कौन काटेगा उसके बेटे की टिकट भाई? कौन काटेगा उसके दामाद की टिकट? कौन उसके बेटे को आ, कहीं अध्यक्ष बनाना होगा, सचिव बनाना होगा किसी कमेटी का, तो कौन रोक लेगा? कोई नहीं रोक सकता, कोई दावेदारी भी नहीं करेगा, कोई बोल भी नहीं सकता। इस आधार पर भी टिकट कटती और टिकट मिलती है आपके संबंध, व्यक्तिगत संबंध। अब आप कहेंगे सर इस सब में काबिलियत तो कहाँ रह गई, काबिलियत के आधार पर टिकट तो कट रही है, मिल कहाँ रही है? मिलती भी है। कुछ पार्टियां, गिनी चुनी पार्टियां जो ये देखते हैं कि व्यक्ति में थोड़ी काबिलियत हो, जिसका जनाधार हो, और जनाधार ही राजनीति में सबसे बड़ी काबिलियत है साहब। आपको हो सकता है आपने पीएचडी करी, आपने एमबीबीएस किया, आप आईएएस रहे, आईपीएस रहे, आप बड़ा नाम रहे, बड़े कलेक्टर रहे, बड़ा कुछ कर लिया, जनाधार नहीं है, जनता में पकड़ नहीं है, तो फिर वो वो सब बेकार हो जाएगा। और अगर जनाधार है, वहां कोई जनाधार वाला व्यक्ति आ गया और वो अड़ गया कि अगर आप टिकट देंगे तो ठीक है, वरना मेरा इतना जनाधार है कि मैं जीतू ना जीतू, मैं आपको हराने की क्षमता रखता हूं, वहां पार्टी को झुकना पड़ेगा। और झुकती हैं पार्टियां, मैंने देखा है पार्टियां झुकती हैं अगर कोई जनाधार वाला व्यक्ति आ जाए जिसमें वाकई इतनी काबिलियत हो, काबिलियत कूट कूट के भरी हो, इस व्यक्ति को फिर मौका दिया जाता है, इसे आगे भी बढ़ाया जाता है, इसकी क्षमता को आगे देख करके उसको पद भी दिया जाता है। और सब सरकारें, पार्टियां नेताओं से तो बनेंगी ना। पार्टी क्या है? नेताओं का समूह ही तो है। अगर नेता जनाधार वाला मिल जाए, ऐसा मिल जाए जो लगातार निरंतर जीत दिलाता रहे, कौन पार्टी होगी जो उसको छोड़ना चाहिए? लेकिन टिकट कटने के भी और टिकट मिलने के भी सिर्फ ये कारण नहीं है, अलग अलग कारण है, अलग अलग परिस्थितियां हैं। अच्छा, हर पार्टी में अलग अलग है। आप किस पार्टी से टिकट ले रहे हैं वो मैटर करता है, किस सीट से टिकट ले रहे हैं वो मैटर करता है, वहां पर टिकट मांगने वाले कितने दावेदार हैं ये मैटर करता है, पार्टी का कितना जनाधार है ये मैटर करता है। कई लोग मेरे पास आते हैं, कहते हैं साहब वहां से सिर्फ पार्टी का टिकट मिल जाए मैं तुरंत चुनाव जीत जाऊंगा। मैं उनसे पूछता अच्छा आपको ये बात पता है? कह रहे हाँ मुझे पता है। मैंने कहा पार्टी को पता है? कह रहे सर ये तो सबको पता है। मैंने तो अब सवाल ये उठता है आपको ही क्यों दे पार्टी टिकट वहां से, जब आपको भी पता है कि वहां से टिकट मिलेगी तो आप जीत जाएंगे, पार्टी को भी पता है वहां से कोई भी उम्मीदवार लड़ेगा तो जीत जाएगा। अब तर्क देते हैं क्या मेरी जाति है, तो आपकी जाति का तो कोई भी आ जाए तो चलेगा ना।
अब कहते हैं मेरा धर्म है तो आपके धर्म का कोई भी आ जाए तो ये नहीं कहते मेरा जनाधार है। और जो जिनका जनाधार है वो नहीं बोलेगा, वो कहेगा साहब पार्टी टिकट देगी तो ठीक है, नहीं तो मैं इतनी क्षमता रखता हूं कि मैं इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ूंगा, मैं जीतू ना जीतू पार्टी हार जाएगी। और जिन्हें इतना भरोसा है, जिनका इतना जनाधार है, पार्टी टिकट देती है साहब उनको। मैंने देखा है बड़े बड़े नेताओं के टिकट काट के उनको देती है, उनको एडजस्ट करती है, क्योंकि पार्टी को पता है कि अगर ये ये लड़ा तो ये जीते ना जीते ये हमें हरा देगा।